To BeDigital. दोस्तों, उत्तराखंड में एक और संविदा पर भर्ती का ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ चुका है, जिसमें योग्यता है ट्वेल्थ पास और कुल थर्टी सिक्स पद है। मेरिट के आधार पर इसमें चयन किया जाएगा। भर्ती का ऑफिशियल नोटिफिकेशन निदेशक आयुर्वेदिक एवं यूनानी सेवाएं उत्तराखंड देहरादून द्वारा प्रकाशित हुआ है। विज्ञप्ति संख्या आप देख सकते हो। भर्ती निकलने की जो तिथि है एक जनवरी दो हज़ार बाईस है। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन उत्तराखंड देहरादून के आदेश संख्या के द्वारा आप देख सकते हैं संविदा पे भर्ती है ये। सामुदायिक एवं प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र जो हर शहरों या हर गांव में होता है उसमें आयुष विभाग में संविदा फार्मासिस्ट के पद पर भर्ती है और मानदेय इसमें बारह हज़ार रुपये निर्धारित किया गया है। कुल मिलाकर छत्तीस पदों पर यह भर्ती है और ऑफलाइन आपको ये फॉर्म भरना है। बात करें तो सामान्य वर्ग के लिए यहाँ तैंतीस पद निर्धारित है, जिसमें से नौ एक एक और जीरो एक पद जो है छत्तीस आरक्षण के लिए है। टोटल मिला के इक्कीस पद जो है ओपन कैटेगरी के जनरल के कैंडिडेट के लिए रहेंगे। और आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए तीन पद है और तीनों पद जो है ओपन कैटेगरी के रहेंगे। इनको क्षैतिज आरक्षण का कोई इसमें पद नहीं है। और टोटल मिला के छत्तीस पद है, जिसमें से चौबीस पद ओपन कैटेगरी के लिए रखा गया है। अर्हता की बात करें तो यूके बोर्ड अर्थात उत्तराखंड बोर्ड और यूपी बोर्ड से यदि आपने इंटर विषय जो है विज्ञान वर्ग से या बायोलॉजी ग्रुप से पास किया है तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। इसके साथ साथ दूसरी जो क्वालिफिकेशन मांगा है वो है आयुर्वेदिक फार्मासिस्ट का दो वर्ष का डिप्लोमा होना चाहिए आपके पास, वो भारतीय चिकित्सा परिषद उत्तराखंड द्वारा पंजीकृत होना चाहिए। इसके साथ साथ कुछ अधिमानी अर्हता है, यह है कि जिसमें प्रादेशिक सेवा में कम से कम दो वर्ष का सेवा किया उसको वरीयता दिया जाएगा, या जिसके पास नेशनल क्रेडिट कोर बी प्रमाण पत्र हो उनको भी वरीयता मिलेगा, और राष्ट्रीय सेवा योजना का सी प्रमाण पत्र जिनके पास है उनको वरीयता मिल सकता है। आवेदन करने के लिए अतिरिक्त जो शर्त है उसमें आपको उत्तराखंड राज्य में किसी सेवायोजन कार्यालय में पंजीकृत होना आवश्यक है, वो भी विज्ञापन निकालने से पूर्व, अर्थात एक जनवरी को ये विज्ञापन आया है तो एक जनवरी से पहले का आपका सेवायोजन कार्यालय में पंजीकरण होना चाहिए। आयु की बात करें तो एक जुलाई दो हज़ार इक्कीस से आयु की काउंटिंग होगी और आपकी आयु अठारह से बयालीस के बीच में होनी चाहिए। और शुल्क जो है इसमें फ्री है, फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई भी शुल्क ना लिया जाने का निर्णय लिया गया है। चयन प्रक्रिया की बात करें तो जिस वर्ष आपने फार्मासिस्ट किया होगा उस वर्ष के आधार पर वर्ष बार इसमें योग्यता क्रम अर्थात वर्ष बार मेरिट बनेगा और मेरिट के आधार पर चयन होगा, कोई प्रवेश पत्र या कोई प्रवेश परीक्षा आपका नहीं लिया जाएगा। आवेदन करने की जो अंतिम तिथि है वो बीस जनवरी दो हज़ार बाईस शाम पाँच बजे तक आवेदन कर सकते हैं। ऑफलाइन मोड से आवेदन करना है और आवेदन आपको करना है निदेशक आयुर्वेदिक एवं यूनानी सेवा उत्तराखंड, टांडा लाखोंड, शास्त्रधारा रोड, निकट आईटी पार्क देहरादून के नाम से आपको बाय पोस्ट आवेदन करना है। आप स्पीड पोस्ट या फिर पंजीकृत या रजिस्ट्री कर सकते हैं और आवेदन के नीचे आपको हस्ताक्षर भी करना होगा। साथ जो डॉक्यूमेंट आपको लगाना है वो है जाति प्रमाण पत्र। यदि आप आरक्षण वर्ग में आते हैं, जनरल वालों के लिए कोई जाति प्रमाण पत्र की जरूरत नहीं पड़ेगी। जन्मतिथि प्रमाण पत्र के रूप में आप हाई स्कूल का जो सर्टिफिकेट है वो लगा सकते हैं। मूल या स्थायी निवास प्रमाण पत्र में से कोई एक आपको लगाना होगा। शैक्षिक योग्यता का प्रमाण पत्र एवं अंक तालिका इंटरमीडिएट का आपको अंक तालिका और प्रमाण पत्र दोनों लगाना होगा। उसके बाद फार्मासिस्ट का प्रशिक्षण जो आपने प्राप्त किया होगा उसका प्रमाण पत्र और अंक तालिका दोनों लगाना है। प्लस भारतीय चिकित्सा उत्तराखंड का पंजीकरण प्रमाण पत्र आपको लगाना है। सेवायोजन कार्यालय का प्रमाण पत्र आपको लगाना है। उसके बाद स्वयं पता लिखा लिफाफा तेईस गुणा दस सेंटीमीटर के साइज में दो लिफाफे आपको अटैच करने हैं बड़े लिफाफे के अंदर, और उसमें पंजीकृत टिकट लगाना है। कम से कम चालीस रुपये का टिकट दोनों में, अर्थात अस्सी रुपये आपको ये खर्च होंगे।
इसके साथ साथ दो चरित्र प्रमाण पत्र आपको लगाना जो किसी दो राजपत्रित अधिकारी द्वारा अलग अलग होने चाहिए, जिसमें आप एक इंटर कॉलेज के प्रिंसिपल को ले सकते हैं या डॉक्टर से आप करवा सकते हैं या कोई भी राजपत्रित अधिकारी से आप करवा सकते हैं। और इसके साथ साथ कोई अनुभव प्रमाण पत्र है तो भी आप लगा सकते हैं। पत्र का प्रारूप इस तरीके से, जिसमें आवेदित पद का नाम लिखना होगा, आरक्षण श्रेणी का विवरण आपको डालना होगा, अभ्यर्थी का नाम हिंदी में, अंग्रेजी में, पिता का नाम, जन्मतिथि और आयु कैलकुलेट करके आपको लिखना होगा, पत्राचार का पता, स्थायी पता और जितनी भी सूचनाएं इसमें मांगे, शैक्षिक हो या फिर प्रशिक्षण योग्यता हो, वो आपको कंप्लीटली इसमें रखना है। और उसके बाद जितने भी कॉलम्स हैं उसको आप भर देंगे। भरने के बाद यहाँ अभ्यर्थी के हस्ताक्षर होंगे। स्थान एवं दिनांक में आप जिस डेट को आप इसको पोस्ट करेंगे वो डेट आप डाल सकते हैं और स्थान अपने गांव का या शहर का डाल सकते हैं। फिर अभ्यर्थी का हस्ताक्षर आपको दो जगह करने होंगे, क्योंकि अभ्यर्थी का हस्ताक्षर किए बगैर आपका फॉर्म जो है रिजेक्ट हो सकता है। तो यदि पहली बार आप हमारे चैनल में आए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, क्योंकि इस चैनल में आपके लिए हम इस तरह के वीडियो बनाते रहते हैं। यदि आपको आवेदन पत्र का प्रारूप चाहिए होगा तो आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, या फिर अबाउट मी सेक्शन में जाकर हमें व्हाट्सअप भी कर सकते हैं पर्सनली। तो ये था आज का वीडियो, मिलता है अगले एक ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। बाय बाय, जय हिंद।